आज हमारे गाउं में पूरे दिन हलकी हलकी बारी सो रही थी जिसके कारणी एक किचल हो गया चारो तरफ तो अभी मैं निकल रहा हूँ अपने मामा जी के साथ खेत की तरफ घुमने के लिए तो हम निकल गए हैं घर से यह मैंने जुत्ते पेन लिए और स्लिपर को घर पर रख दिया यह सलंग है तो यह पकार ओड़े देखी हैं यहां पर किटना किचल हो गया है तो अभी हम आ गए हैं गुए पर यह साइट यह रास्ता समसान की तरफ और यह खेतो की तरफ तो अभी हमारा समसान में जाने का टाइम नहीं हुआ तो अभी हम चलते हैं खेतो की तरफ तो यहां पर बहुत किचड होता था पहले अभी यह किट्टी डलवा दी है तो जिसकी वज़े से यहां पर इतना किचड नहीं होता है तो अभी हम आगे हैं खेतो के करीब तो यहां पर देखिए बड़ी गिट्टी डलवाई यहां पर क्या है किचड ज्यादा था तो इस जगे से पहले नाई टेक्टर आगे जाता था और नाई इस रास्ते से टेक्टर भी जाता है और गाड़ी भी जा सकती तो मैं साथ में च्छत्री लाया हूँ घर से क्या पता कब बरसात शुरू हो जाए अभी आ गया हम खेत पर तो यह रहा हमारा खिया तो यह देखिए धूल हो रही है मेरे जुतो पर मैंने अटारे में से जुत तो निकाला है तो हमारे ट्यूब बेल है तो हम यह च्छत्री और थेली यहां पर रख करके खेत की तरफ जा रहे हैं देखने के लिए तो यह आ गया मेरा खेत तो यह मैं सुयाबिन ऐसे चल रहे हैं तो यह इस साइट मेरा मामा जी का खेते इनके सुयाबिन देखते हैं इनके वे अच्छा ही चल रहे हैं यह हैं पिच्चानु साट्ट् स्वयाबिन है इनकी क्वाइलेटी है पिच्चानु साट्ट के बैंदेश्क पानी की बुन्देश्क जिसको बोलते हैं यह वह देसीखाद पेनी बन गईती तो देखियें स्वयाबिन नहीं हुगे हैं यहां पर बीच में और बाखी सारे तरफ हुगे हैं बस यही पेनी वाली होने हुगे हैं लाइन नहीं हुगी है स्वयाबिन की यह खोड़ा रोज जा रहा है क्या बोलते हैं इनको यह जनावार यह स्वयाबिन को खार आया देखिए यह इसके मुच्छे निकली हुई है और एक यह पीचे इसके इसको छेड़ते हैं अभी इसकी मुच्छे अंदर चली जाएगी देखिए यह अंदर गुसा ली इसने मुच्छे तो यह स्वयाबिन को खाते हैं उस साइट से इस साइड आ गया है खेत के इस साइड आ गया है अभी फिर वापिस उस साइड जाएंगे और फिर जाएंगे गर पे हलके हलकी धूप निकल गई है यह हमारी च्छाहों दिख रही है वहना सुबह से यहां पर पानी आ रहा है वह भूआ रहे हैं पानी के फूआ रहे और यह धूप अभी अभी निकली है वहना सुबह का मुसम खराबता तो हम आगए वापिस घेट्यों को देखकर तो अब चलते हैं घर की तरफ तो यह पत्थर और गट्टी लखा रखी है यह पत्थर जमाने हमें और यह गिट्टी को चोड़ी करना है अबर पडार उता रहेंगे भेंशों को बानने के लिए हैं महां तो दो भेंशे हैं और खुंटे